नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग सभी लोगों को, सॉरी गुड आफ्टरनून, माफ़ी चाहते हैं आप लोगों से। फटाफट सभी लोग जुड़ जाइए, फटाफट जुड़ जाइए सब लोग, सब लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाइए क्योंकि क्लास स्टार्ट हो गया है। और सभी लोग सभी लोग एक दूसरे को क्लास को शेयर भी कर दीजिए बाबू लोग, सभी लोग शेयर भी कर दीजिए। क्लास बिल्कुल आप लोगों के लिए स्टार्ट हो गया बेहतर तरीके से, सब लोग जुड़ जाइए फटाफट। हाँ बहुत अच्छे मेरे लाल, आप लोगों के लिए हम्म बहुत अच्छे, सब लोग जुड़िए फटाफट, शेयर कर दीजिए। हाँ बहुत अच्छे, और सब लोग कमेंट करना हमें शुरू कर दीजिए, कमेंट में बताना शुरू कर दीजिए। आज आप लोगों के लिए कुछ बहुत सारी चीज़ें हम लेकर आए हैं जो बताने वाले भी हैं आप लोगों के लिए, तो सब लोग ध्यान दीजिए। जैसे बताने वाले ये हैं कि जो आप लोगों का पेड वाला बैच था बेटा, यानी कि जो लोग पेड में इनरोल किए थे अपने आप को, उनके लिए आज से क्लासेस क्या कहते हैं ताबड़तोड़ स्टार्ट हो जाएंगी। ठीक है, बेहतर तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा चार चार पाँच पाँच घंटे लेकर क्लास हम आप लोगों को पढ़ाने वाले हैं। इसके साथ साथ वाईटी पे अगर हम बात करें तो वाईटी पे भी मैक्सिमम क्लासेस आपके लिए हम लेकर आएंगे। ठीक है, आज हम ह्यूमन फिजियोलॉजी को ख़त्म कर रहे हैं। ह्यूमन फिजियोलॉजी का आज लास्ट टॉपिक होगा। इसके बाद की जितनी भी क्लासेस होंगी उन क्लासेस की जब हम बात करेंगे तो वो सारी क्लासेस आप लोग की जो होंगी वो क्या कहते हैं आपका जो स्ले मतलब क्या कहते हैं, इसके अलावा स्पोर्ट्स है, जो क्या कहते हैं स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, वो सारे टॉपिक आप लोगों के यूआईटी पे भी कवर किए जाएंगे। तो सब लोग जरा एक बार फटाफट शेयर कर दीजिए बेटा। हाँ बहुत अच्छे, धनंजय कुमार, सुधीर राय, सभी लोगों को शेयर कर दीजिए ताकि क्लास को ताबड़तोड़ तरीके से शुरू किया जा सके। आप लोगों के लिए बहुत मेहनत की गई है और कोशिश जारी है हम लोगों की, और पूरे तरीके से बेहतर से बेहतर मेहनत की जाएगी। तो चलिए, तो सब लोग आप लोग हमें देख पा रहे हैं Bihar Adda247 के यूट्यूब चैनल पे। अगर आप लोग नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जरूर से जरूर सभी लोग इसे सब्सक्राइब कीजिए, फटाफट जुड़ जाइए। आज हमारा लास्ट टॉपिक है ह्यूमन फिजियोलॉजी की, जैसा कि हमने बताया है। इसके बाद ह्यूमन फिजियोलॉजी नहीं चलेगा, जो क्या कहते हैं Physical Education के जो बाकी के चैप्टर हैं उनको हम लोग कवर करने वाले हैं। राधे राधे। चलिए सब लोग बताना शुरू करिए बेटा। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो है लिखा, निम्नलिखित में से किसकी क्रियाविधि रिकॉर्ड करने हेतु ईईजी का प्रयोग किया जाता है। सब लोग बताइए फटाफट, क्योंकि आज लास्ट ह्यूमन फिजियोलॉजी का चैप्टर है, इसके बाद ह्यूमन फिजियोलॉजी का चैप्टर आप लोगों को पढ़ाने वाले नहीं है, यानी कि ह्यूमन फिजियोलॉजी हमने कंप्लीट कर दिया वाईटी पे। अब स्पोर्ट्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और जो हमारे फिजिकल Physical Education के प्रिंसिपल हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सभी लोग कमेंट करके फटाफट बताना शुरू करिए। Sandeep Kumar good afternoon, very very good afternoon. तो यहाँ पे क्वेश्चन किया गया है ईईजी जो है इसका यूज बेटा किसमें होता है। ईईजी की अगर बात करें तो इसको किसके किसको यूज करने में रिकॉर्ड किया जाता है। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन है हार्ट, ऑप्शन है लंग्स, ऑप्शन है ब्रेन, ऑप्शन है किडनी। सब लोग बताइए इसका आंसर। बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा, ब्रेन होगा बेटा। क्या होगा, ब्रेन। क्योंकि ईईजी का फुल फॉर्म क्या होता है, सबसे ज्यादा आप लोगों को यहाँ पे ये फर्स्ट एड में आता है। आपका एक चैप्टर है बेटा फर्स्ट एड, है नहीं। फर्स्ट एड की अगर हम बात करें तो फर्स्ट एड जो चैप्टर है, यही चैप्टर, इसी चैप्टर में ये पूछा जाता है ईईजी के बारे में। तो ईईजी का फुल फॉर्म भी पूछता है कि इसका फुल फॉर्म बेटा क्या होता है। सब लोग शेयर कर दीजिए और सभी लोग लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए ईईजी का फुल फॉर्म देख लेते हैं। ईईजी तो इसका फुल फॉर्म होता है electro electro encephalo encephalo electro encephalograph. Electro encephalograph इसका क्या होता है, फुल फॉर्म होता है। वैसे आप लोगों को जानकारी की बात बताएं कि जो हमारा हार्ट हो, जो हमारा ब्रेन होता है वो क्या करता है, उसको स्कैन करने का काम करता है। ब्रेन की जितनी बीमारियां होती यहीं से पता चलती हैं। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो जैसे हार्ट लिखा है, हार्ट के लिए जो किया जाता है वो ईसीजी किया जाता है। क्या किया जाता है, ईसीजी। अब किडनी की कोई ऐसी स्पेसिफिक जांच नहीं होती है। किडनी में अगर देखें तो यूरिन का टेस्ट किया जाता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो किडनी में हमारे क्रिएटिनिन का टेस्ट होता है। ये सारे टेस्ट इसमें होते हैं, बाकी कोई यहाँ पे टेस्ट नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन बेटा सभी लोग फटाफट बताइए। लिखा है निम्नलिखित में से किसके पुष्टिकरण हेतु वाइडल टेस्ट किया जाता है। देखो इसको कुछ लोग वाइडल भी पढ़ते हैं, कुछ लोग इसे विडाल टेस्ट भी पढ़ते हैं। ये आपके नजरिए पे यानी कि आपकी जो कम्युनिकेशन है, प्रोनाउंसिएशन, रीजन वाइज थोड़ा प्रोनाउंसिएशन भी अंतर होता है, इसलिए क्या कहते हैं इस पे कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता। तो बताइए वाइडल टेस्ट जो होता है वो किसके बीमारी में किया जाता है। आज इस चैप्टर का पूरा सफाया हो जाएगा, कल से जो आप लोगों का शुरू होगा। हाँ बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बेटा क्या होगा, सभी लोग बताइए। तो यहाँ पे अगर देखें बहुत अच्छे सभी लोग, गुड परफॉर्मेंस। तो इसका आंसर जो होगा वो बेटा क्या होगा, तो इसका आंसर है टाइफाइड। क्या आंसर है बेटा, टाइफाइड। टाइफाइड जो होता है इसमें वाइडल टेस्ट किया जाता है। कौन सा टेस्ट होता है, वाइडल टेस्ट। टाइफाइड होता किससे है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो टाइफाइड की अगर बात करें तो ये बेटा बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। किससे होने वाला रोग है, बैक्टीरिया से। एक और बात हम आप लोगों से जरा जानना चाहते हैं आप लोग जरा हमें ये बताइए कि आप लोगों ने ज़्यादातर हिंदी मीडियम पढ़ा है या इंग्लिश मीडियम पढ़ा, क्योंकि जब जो स्पोर्ट्स के क्वेश्चन आने वाले हैं वो आप लोग जैसा बताएंगे वैसा आप लोगों के लिए किया जाएगा, पूरी तरीके से प्रॉपर वे में सारी चीज़ें मेहनत कराई जाएगी। इस बात की गारंटी लेते हैं कि जितने क्वेश्चन करा दे करके चले जाइए तो हंड्रेड परसेंट क्या कहते हैं उतने आने चाहिए आपको। करने का मतलब ये नहीं कि केवल देखे सुने और चले गए, ठीक, थोड़ा क्या कहते हैं दिमाग देके, मतलब दिमाग लगा के वो स्क्रीन को देखना है, चीजों को समझना, तो निश्चित रूप से आप सफलता के बहुत नजदीक पहुंचेंगे, इस बात की पूरी की पूरे आसार हैं। ये मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूं। बहुत अच्छे, हाँ, तो हिंदी मीडियम ज्यादातर लोग, मतलब हिंदी मीडियम, चलिए हिंदी मीडियम के ज्यादातर क्वेश्चन हम लेकर आएंगे क्योंकि ये पूछना जरूरी था। तो ये बैक्टीरिया से होने वाला रोग होता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए ये कौन से बैक्टीरिया से रोग होता है, तो इसका आंसर जो होता है वो क्या होता है, साल्मोनेला टाइफी। क्या आंसर होता है? साल्मोनेला टाइफी इसका आंसर होता है। साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया होता है, इसी बैक्टीरिया के कारण जो रोग होता है वो कौन सा रोग होता है, वो बेटा टाइफाइड हो जाता है। कौन सा रोग हो जाता है? टाइफाइड। अगला क्वेश्चन है, बीमारी का पता करने वाले यंत्र एमआरआई का मतलब क्या होता है? तो एमआरआई का फुल फॉर्म पूछा जा, जा रहा बेटा, फटाफट बताओ आंसर, कोई बात नहीं। चलिए, इक्का दुक्का इंग्लिश के लोग हैं तो इंग्लिश के लिए भी हम कोशिश करेंगे बाइलिंगुअल हो। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका हिंदी मिल पाता, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका इंग्लिश मिल पाता। अब उसको या तो ट्रांसलेट करें, ट्रांसलेट में उतना अच्छा फिट नहीं बैठता है, ठीक है, हाँ, तो कोशिश की जाएगी। तो यहाँ पे अगर देखें, बिल्कुल आप लोगों के लिए जी जान से पूरी मेहनत करेंगे, लेकिन आप लोग को भी इस बात का दायित्व निभाना होगा कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करिए। हाँ, तो चलिए बताइए आंसर। तो यहाँ पे अगर देखें तो लिखा है बीमारी का पता करने वाला यंत्र जो एमआरआई है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? एमआरआई की दो तीन खास बातें होती हैं। कभी अगर आप एमआरआई कराने जाते होगे तो वहां पे क्या होता है, एमआरआई जब होने जाता है जिस पेशेंट का, उस पेशेंट के लिए कहा जाता है कि आप अपना छल्ला निकाल दीजिए, अपने पैसे निकाल दीजिए, अपना बेल्ट निकाल दीजिए, कोई भी मेटेलिक चीज नहीं ले जा सकते हैं। ऐसा क्यों बोला जाता है, ध्यान दीजिए, क्योंकि बेटा इसका जो फुल फॉर्म होता है, इसका फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक रेजोनेटिंग, फुल फॉर्म क्या होता है, मैग्नेटिक रेजोनेटिंग इमेज। तो यहां पे अगर देखें तो ये मैग्नेटिक रेजोनेटिंग इमेज इसका फुल फॉर्म होता है। अब पहली चीज इससे हम आंसर में ला लेते हैं, रेजोनेंस इंडेक्स लिखा गलत है, लिखा है इंफॉर्मेशन ये भी गलत है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, तो यही इसकी अगर बात करें तो यही इसका आंसर क्या होगा बेटा, सही होगा। अब देखो इसमें लिखा मैग्नेटिक, तो मैग्नेटिक का मतलब क्या होता है, जिसमें यानी कि मैग्नेटिक पावर की अगर हम बात करें तो जिसमें अगर हम देखें मैग्नेटिक पावर होती है, यानी कि अगर हम देखते हैं जिसमें पावर मैग्नेटिक है, यानी कि मैग्नेट यानी कि क्षमता चुंबकत्व की, वो अपनी ओर चीजों को खींचेगी खींचेगी। इसीलिए अगर हम देखें तो इसीलिए अगर हम देखें तो निश्चित रूप से क्या होता है, अगर इसलिए अगर हम देखें तो ध्यान दीजिए सभी लोग, इसलिए मैग्नेटिक रेजोनेटिंग, मैग्नेटिक पावर होने के कारण सभी मेटेलिक चीजों को अपनी ओर आकर्षित करता है। इसीलिए डॉक्टर के द्वारा मना कर दिया जाता है, आप सिक्का नहीं ले जा सकते, आप छल्ला नहीं ले जा सकते, आप बेल्ट नहीं ले जा सकते, यानी कि कोई भी ऐसी मेटेलिक चीज नहीं ले जा सकते जो क्या कहते हैं वहां ले जाना है। बहुत अच्छे मेरे लाल, सभी लोग बताइए फटाफट आंसर, सभी लोग बेटा शेयर कर दीजिए क्लास को। <coughs> सॉरी, तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, लिखा डॉक्टरों द्वारा रोगी व्यक्ति के पेट की आंतरिक परीक्षा हेतु प्रयुक्त अंतर्दर्शी प्रकाश है। यानी कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है। अब सबसे पहले जब पेट की जांच होती फर्स्ट एड में, जब हम फर्स्ट एड पढ़ते हैं, जो उसमें पेट की जब जांच होती तो पेट की जांच जो होती उसमें होता क्या, उसमें किया जाता है बेटा एंडोस्कोपी। क्या किया जाता है? एंडोस्कोपी। तो सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि पेट की जांच में कौन सी जांच होती है, तो एंडोस्कोपी होती, पता चल गया। अब सवाल ये आता है कि एंडोस्कोपी जो है उसकी अगर बात करें तो वो काम किस पर करता है, तो एंडोस्कोपी बेटा काम करता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे, यानी कि प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। आपने ये फिनोमेना फिजिक्स में पढ़ा होगा कि प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है। उसी प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पे एंडोस्कोपी जो होता है वो क्या करता है बेटा, काम करता है। क्लियर, यहां तक क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन है, लिखा है निम्नलिखित में से कौन सी कला परिवर्धनशील भ्रूण की शुष्कन से रक्षा करती है? निम्नलिखित में से कौन सी कला परिवर्धनशील भ्रूण की शुष्कन से रक्षा करती है? Which one of the following is membrane hat protect the developing embryo from the desiccation. तो बताओ बच्चा, यहां पे अगर हम देखें तो कह रहा है कि जो भ्रूण होता है, भ्रूण में जब परिवर्धन होता है, यानी कि भ्रूण जो है वो क्या कहते हैं, उसमें क्या कहते हैं, शुष्कन का मतलब यानी कि शुष्क ना होने पाए, वो सूखा ना होने पाए, तो सूखने से उसे बचाती है। अब सूखने से बचाती है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि वो क्या करती होगी, उसको नमी प्रदान करती होगी। क्या प्रदान करती होगी बेटा? नमी प्रदान करती होगी। तो कौन सी ऐसी चीज है जो क्या करती है, भ्रूण को नमी प्रदान करती है? इसका आंसर आप सभी लोग बताइएगा। तो भ्रूण को नमी प्रदान करने वाली जो थैली होती है, इसकी अगर बात करें तो इसको कहा जाता है एमनियन। क्या कहते हैं बेटा? एमनियन कहते हैं। एमनियन का काम होता है जब भ्रूण जो है, भ्रूण की अगर बात करें, जो भ्रूण होता है अपना, जब भ्रूण क्या कहते हैं यूट्रस के अंदर होता है, यानी कि गर्भाशय के अंदर, तो क्या होता है उस दौरान भ्रूण में कोई शुष्कता ना आने पाए, कोई ड्राइनेस ना आने पाए, इसलिए पूरी नमी का को प्रदान करने के लिए क्या करता है, ये भाग लेता है। जैसे आपको बता दें, ये पूरी की पूरी क्या होती है, एक थैली होती है।
इसी थैली में अगर हम देखें तो कोई भी जो बच्चा होता है वो इसी थैली के अंदर ही रहता है, वो पूरा क्या करता है, इसको नमी प्रदान करता है, समझे। हाँ, जैसे जैसे क्या होता है बच्चा क्या कहते हैं विकास करेगा, वैसे वैसे इस थैली का भी विकास होता रहता है। अगला क्वेश्चन की ओर देखते हैं। लिखा एमनियोसेंटोसिस एक तरीका है जो बताता है, किसके बारे में बताता है? एमनियोसेंटोसिस तरीका जो होता है ये किसके बारे में बताता है? सब लोग इसका आंसर बेटा फटाफट बताओ, सब लोग बताओ मेरे लाल बाल पाल। तो एमनियोसेंटोसिस जो है ये क्या तरीका, सभी लोग बताइए। बहुत अच्छे, जरा शेयर कर दो मेरे लाल बाल पाल फटाफट। हाँ फटाफट बोलिए। तो यहां पे अगर देखें, इसकी अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब की अगर बात करें तो इसका सही जवाब होगा फर्टल सेक्स। यानी कि अगर हम बात करें तो क्या है, भ्रूण के लिंग की अगर हम बात करें तो भ्रूण का जो लिंग होता है उसके लिए ये क्या कहते हैं, जिम्मेदार होता है। अगला क्वेश्चन फटाफट बताइए, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो नए हैं। आपको क्या हुआ है, जैसे हमने क्या किया एक क्वेश्चन को हम क्या करते हैं, हमारा जो क्वेश्चन डिजाइन करने का तरीका होता है वो क्या होता है ये बता दें। हमारा तरीका होता है एक क्वेश्चन को कितने तरीके से तोड़ तोड़ के उस क्वेश्चन को डिजाइन किया जा सकता है। तो क्या होता है, इसलिए हम तोड़ तोड़ के नए नए तरीके से उस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं ताकि आप जब वहां उस यहाँ पे उसका रूप देख लोगे, अगर वहां पे आपसे बदल के पूछ लिया गया तो आपका गलत ना हो, इसलिए ये काम किया जाता है, समझे। हाँ, जैसे होता ना एक क्वेश्चन को कई तरीके से लिखा जा सकता, कई तरीके से पूछा जा सकता। बहुत अच्छे। तो यहां पे अगर देखें तो डायलिसिस, डायलिसिस की प्रक्रिया जो होती वो किडनी के लिए होती। जब किसी व्यक्ति की किडनी काम करना बंद कर देती या कह दे काम करना स्लो कर देती तो डायलिसिस का प्रोसेस किया जाता। कौन सा प्रोसेस होता है? डायलिसिस का प्रोसेस होता है। जरा यहाँ पे सभी लोग ध्यान दीजिए विशेष तौर पे। इसकी अगर बात करें तो डायलिसिस हो गया। अब डायलिसिस जो होता है इसकी अगर हम बात करें तो जरा ध्यान से सुनिएगा। डायलिसिस के अलावा किडनी के अंदर कौन सी रिएक्शन होती है ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑस्मोसिस होगा। यानी कि किडनी के अंदर जो क्रिया होती है वो परासरण क्रिया होती है। कौन सी क्रिया होती है? परासरण। फटाफट बोलिए। लिखा रक्षा अनुसंधान विकास संगठन में ल्यूकोस्किन नाम की एक औषधि है। देखिए ल्यूकोस्किन जो है ये किससे रिलेटेड, अब इसमें तुमको बहुत सारी चीजें हम बताने वाले हैं फटाफट। स्टोन ऑक्जेलिक एसिड का होता है, बिल्कुल सही बात है, बहुत अच्छे। हाँ, ऑक्जेलिक एसिड नहीं होता, वो कैल्शियम ऑक्सीलेट होता है। क्या होता है, ध्यान दीजिए। स्टोन अगर किसी व्यक्ति को होता है तो ऑक्जेलिक एसिड नहीं होता है, ऑक्जेलिक एसिड नहीं, इसको बोलते हैं कैल्शियम ऑक्सीलेट। क्या बोलते हैं बेटा? कैल्शियम ऑक्सीलेट होता है, ना कि ऑक्जेलिक एसिड। हाँ, ये अलग बात है, जैसे टमाटर अगर आप खाते हो तो टमाटर के बीज जो होते हैं टमाटर के बीज की अगर हम बात करें तो टमाटर के जो बीज होते हैं वो कैल्शियम ऑक्सीलेट के होते हैं, लेकिन टमाटर में खट्टापन जो होता है वो ऑक्जेलिक एसिड के कारण होता है। किसके कारण होता है? ऑक्जेलिक एसिड के कारण। तो ऐसा हमको लगने लगता है कि ये गलत होने के चांसेस हो जाते हैं, समझ रहे हो, ये गलत होने के चांसेस हो जाते हैं, लेकिन इससे हमें घबराना बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी घबराना नहीं। तो यहाँ पे अगर देखें तो देखिए यहाँ पे हमेशा याद रखिएगा, इसमें स्किन शब्द लिखा है, जहां पे स्किन की बात की जाती है तो स्किन क्या होता है? स्किन की अगर बात करें तो स्किन का मतलब होता है स्टडी ऑफ स्किन, यानी कि जो स्किन होता है इसका अध्ययन क्या कहलाता है, इसको कहले, कहते हैं डर्मेटोलॉजी। क्या बोलते हैं बेटा? डर्मेटोलॉजी, यानी कि जो त्वचा का अध्ययन किया जाता है उस अध्ययन को कहते हैं डर्मेटोलॉजी। क्या कहते हैं? डर्मेटोलॉजी। तो हमेशा याद रखिएगा जिसमें पूरा करेंगे, पूरा करेंगे साम दाम दंड भेद। तो यहां पे अगर देखें डर्मेटोलॉजी, तो इसकी अगर बात करें तो जहां पे शब्द डर्म लिख के आ जाता है, क्या लिख के आ जाता है? डर्म शब्द लिख के आ जाता, वो स्किन से रिलेट करता है। तो इसमें देखो डर्म किसमें लिखा हुआ, ल्यूकोडर्मा लिखा हुआ। जहां पे बेटा डर्म शब्द लिख के आ जाए आप समझ जाओ स्किन से रिलेटेड है। जहां पे क्या कहते हैं आस्टियो शब्द लिख के आ जाए आप समझ जाओ हड्डियों से रिलेटेड है। समझ में आई बात, हड्डियों से रिलेटेड है। तो कुछ चीजें ऐसी होती जो टर्म से हम लोग उनको क्या कहते हैं, रीच आउट कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, लिखा आयुर्विज्ञान के इतिहास की निम्नलिखित में से चार युगांतरकारी घटनाओं में से सर्वप्रथम कौन सी घटना घटी थी? सभी लोग फटाफट बताइए। यहाँ पे यह बहुत पुरानी बात पूछ रहा है और यहाँ पे बहुत ज्ञान की बात है, ये भी आप लोग जान लीजिए। सभी लोग शेयर, फटाफट शेयर कर दीजिए और बताइए आंसर इसका क्या होगा। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बेटा क्या होगा, सब लोग बोलिए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। हाँ, तो इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर क्या होगा? Plastic surgery. प्लास्टिक सर्जरी एक ऐसी चीज थी जो बेटा पांचवी शताब्दी से ही शुरुआत हो गई थी। आप सोचो पांचवी शताब्दी में, यानी कि जब क्या कहते हैं इंसान विकसित ही हो रहा था, इंसान का दिमाग कितना तार्किक है, उसी समय क्या कहते हैं प्लास्टिक सर्जरी को इजाद कर लिया गया था। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, अभी बहुत सारे नए क्वेश्चन आएंगे। लिखा शल्य क्रिया में आर्थोप्लास्टी का मतलब क्या होता है? आर्थोप्लास्टी होती है, ये स्पोर्ट में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। जब स्पोर्ट पढ़ोगे तो उसमें क्या कहते हैं, स्पोर्ट्स जब पढ़ाएंगे उसमें भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है। आर्थोप्लास्टी शब्द क्या कहलाता है या आर्थोप्लास्टी शब्द का मतलब क्या होता है? जब क्या होता है किसी के इंसान के शरीर में, हाँ तो इसकी अगर बात करें जब किसी इंसान के शरीर में हिप जॉइंट रिप्लेसमेंट होता है, यहाँ पे माफी चाहते हैं ये गलत लिख गया हिंदी वाला, ठीक है। तो यहाँ पे जब हिप जॉइंट रिप्लेसमेंट होता है यानी कि कूल्हे जो होते हैं, कूल्हा किसको कहते हैं जानते हो? यानी कि हिप जिसके सहारे आप बैठते हो, ठीक, कूल्हा का जो रिप्लेसमेंट जॉइंट रिप्लेसमेंट होता है उसी को आर्थोप्लास्टी कहते हैं। ये क्वेश्चन स्पोर्ट्स में भी खूब पूछा जाता है, कई जगह काम आएगा। अगला क्वेश्चन है लिथोट्रिप्सी क्या है? लिथोट्रिप्सी क्या होता है? सब लोग इसका आंसर बताइए फटाफट।
सब लोग बताइए। लिथोट्रिप्सी की अगर बात करें तो लिथो लिथोट्रिप्सी क्या होता है? जैसे आप लोगों ने बहुत सारी, बहुत एक कॉमन भाषा में आप सब आप सब लोगों ने इस शब्द को पढ़ा होगा। आप गाँव गाँव वगैरह में हम लोग रहते हैं तो क्या होता है, गांव में जब पथरी वगैरह हो जाती तो हम कहते हैं डॉक्टर के पास गए थे, डॉक्टर ने कहा था इसका इलाज दूरबीन से हो जाएगा। दूरबीन से यानी कि उस पथरी को तोड़ा जा सकता है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो breaking kidney stones of ray, यानी कि क्या किया जाता है, किडनी को क्या कहते हैं, किडनी में जो स्टोन होती है उसको तोड़ दिया जाता है रेस से। तो वो कोई दूरबीन नहीं होती, वो क्या होती कि रेस होती, रेस से ही उसको ब्रेक डाउन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मलेरिया के निदान हेतु आर्थीटर नामक औषधि प्राप्त होती है। अब देखो मलेरिया में एक आर्थीटर होती, आर्थीटर होती। दूसरा अगर हम देखें तो मलेरिया जो है उसमें क्या होता है, एक कुनैन होती। सुना नहीं सुना? तो बताइए आर्थीटर नामक दवा जो होती है वो प्राप्त होती किससे प्राप्त होती? सभी लोग बताओ बेटा, बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस, बहुत अच्छे मेरे लाल बाल पाल, सब लोग बताओ फटाफट बताओ आंसर। तो यहाँ पे अगर हम देखें आर्थीटर नामक दवा ये किससे प्राप्त होती है, तो सभी लोग बताइए आंसर, बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर देखें तो एक सीड प्लांट, यहाँ पे इसको बहुत अच्छे शब्दों में लिखें तो क्या लिख सकते हैं, इस इसको कहा जाता है शुद्ध शब्दों में अगर कहें तो इसको हम लोग कहते हैं एक बीजीय पौधा। क्या कहते हैं बेटा? एक बीजीय पौधा कहते हैं। क्या कहते हैं? एक बीजीय। इंग्लिश में इसको सीड प्लांट नहीं कहते हैं, बायोलॉजी के टर्म बता रहे हैं, इसको कहा जाता है मोनोकोटिलीडन। क्या बोलते हैं? बायोलॉजी के टर्म में अगर देखें तो ये मोनोकोटिलीडन होता है। हालांकि अगर हम देखें तो ये आर्थीटर जो है वो एक बीजीय पौधे से प्राप्त किया जाता है, यानी कि जिनमें वन सीड होता है। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, लिखा है लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? लौंग जो होता है, फटाफट बताइए आंसर। बहुत अच्छे मेरे लाल, सब लोग शेयर कर दीजिए फटाफट और सभी लोग लाइक का बटन दबा दीजिए। तो लौंग की अगर बात करें तो वो किससे प्राप्त होता है? लिखा फ्रूट है, स्टेम है, रूट है, फ्लावर बड है। तो यहाँ पे अगर लौंग की अगर बात करें तो लौंग खाए हो नहीं खाए हो आप लोग? रूट कैसे लौंग का होता है? लौंग का रूट कैसे होता है? गलत, रूट नहीं होता है। यहाँ पे अगर देखें तो ये फ्लावर बड होता है। आप लौंग के ऊपर फूल भी तो लगा होता है, यहीं से आप सेंस कर लेते, फूल लगा होता नहीं लगा होता, तो इसका आंसर होगा फ्लावर बड। बहुत अच्छे, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लिखा निम्नलिखित में से कौन सा एक सच्चा फल नहीं? सच्चा फल यानी कि ट्रू फ्रूट्स नहीं, हमेशा याद रखिएगा। वैसे इसका आंसर एप्पल होगा। कारण क्या है? जितने फल ऐसे होते हैं जिनका विकास पुष्प से होता है, किससे होता है? पुष्प से जिसका विकास होता है वो असत्य फल कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? असत्य फल कहलाते हैं। और जिनका विकास अंडाशय से होता है, किससे होता है बेटा?
अंडाशय से होता है वो सब सत्य फल कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सत्य फल। इंग्लिश में इसको ट्रू फ्रूट्स, इसको फॉल्स फ्रूट्स कहा जाता है। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं, लिखा हेलोफाइट्स एक अच्छी वृद्धि करते हैं। सब लोग बताइए हेलोफाइट्स जो होते हैं वो एक अच्छी वृद्धि करते हैं किसमें? तो यहाँ पे अगर देखें एसिडिक सॉइल में, कोल्ड सॉइल में, सॉइल कंटेंट कैल्शियम में या सलाइन सॉइल में। हेलोफाइट उनको कहा जाता है जो बेसिकली अगर हम देखें तो क्षारीय पौधों में सबसे ज्यादा क्षारीय मृदा में जो पौधे उगते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं? हेलोफाइट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? हेलोफाइट्स कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, लिखा है एक पेड़ के पास हमेशा निम्नलिखित में से कौन होता है? कोई पेड़ है उसके पास निम्नलिखित में से हमेशा क्या रहता है? सभी लोग बताइए। ऑप्शन है रूट्स रहते हैं, ब्रांचेस रहते हैं, लीव्स रहते हैं, शैडो रहता है। सब लोग बताओ बेटा इसका आंसर फटाफट। बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर देखें तो एक रूट जो होता है उसके पास हमेशा क्या रहता है? सब लोग बोलो। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, जरा एक सेकंड, ठीक। तो यहाँ पे अगर देखें तो एक रूट जो होती है उसके पास हमेशा, एक पौधा जो है उसके पास हमेशा क्या रहेगा? तो रूट्स। कोई भी पौधा अगर निकलता है तो उस पौधे की अगर बात करें तो उसमें जड़ें जरूर होंगी, नहीं तो वो पौधा निकल ही नहीं सकता है। तो यानी कि अगर हम देखें तो कोई भी अगर पौधा है तो उसमें मुख्य रूप से क्या पाई जाती हैं? रूट्स जरूर पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ वृक्ष से प्राप्त किया जाता है? कौन सा पदार्थ ऐसा है जो वृक्ष से प्रदान के, प्राप्त किया जाता है? सब लोग बताइए। ये ऐसा क्वेश्चन है जो आप लोग गलत कर सकते हैं। सभी लोग बताइए कौन सा पदार्थ ऐसा है जो वृक्ष से प्राप्त किया जा सकता है? बहुत अच्छे मेरे लाल, बताइए आंसर सभी लोग। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसमें लिखा है हींग, शिलाजीत, सुहागा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताओ सब लोग आंसर। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? हींग की अगर बात करें तो हींग जो होती है ये बेटा शिलाज, हींग की अगर बात करें तो ये पेड़ से प्राप्त होने वाली चीज है। हींग कौन किसकी प्रजाति है तो याद रखना, सौंफ जानते हो बेटा, सौंफ, सौंफ खाए हो, सौंफ की प्रजाति की हींग होती है। किस प्रजाति से आती है? तो सौंफ के प्रजाति से आती है। अगला क्वेश्चन है हींग प्राप्त की जाती है किससे? हींग, अब बोलो बच्चा, हींग किससे प्राप्त किया जाता है? सब लोग बताओ आंसर। तो हींग की जब हम बात करते हैं तो हींग बेटा किससे प्राप्त किया जाता है? सभी लोग जरा बताओ आंसर इसका क्या होगा। सब लोग बेटा बहुत अच्छे। हींग की अगर बात करें तो किससे प्राप्त किया जाता है? बहुत अच्छे। शिलाजीत कहाँ मिलता है? शिलाजीत जो होता है वो भी पेड़ से ही निकलता है, लेकिन क्या कहते हैं यहाँ पे हींग ही सही होगा। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? तो हींग प्राप्त की जाती है, हींग किससे प्राप्त की जाती है? तो यहाँ पे अगर हम देखें, बहुत अच्छे, सब लोग बताइए, तो इसका आंसर होगा एक्सट्रैक्ट फ्रॉम द रूट, यानी कि हींग जो है वो पौधों के जड़ से प्राप्त होती। फटाफट देखिए, लिखा माइकोराइजा एक सहजीवी प्रबंधन है। किसके बीच का सहजीवी प्रबंधन है? सब लोग इसका आंसर बताओ। माइकोराइजा जो होता है वो एक सहजीवी प्रबंधन होता है। किसका सहजीवी प्रबंधन है? सब लोग बताइए। हाँ, पेड़ से मिलता है, बताइए सभी लोग। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका आंसर बेटा क्या होगा? तो इसका आंसर होगा फंगी एंड प्लांट के बीच में। देखो माइकोराइजा फंगी और देखो इसको सहजीविता भी कहते हैं, इसको ये भी कहा जाता है, क्या कहते हैं? ये कह सकते हैं कवक और पौधों के मध्य की कड़ी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि कवक जो होते हैं, अब जैसे माइकोराइजा की अगर हम बात करें तो माइकोराइजा जो होता है इसकी अगर हम बात करें बेटा ध्यान दो, इसकी अगर बात करें तो माइकोराइजा कवक की तरह बिहेव करता है और किसकी तरह? पादप की तरह बिहेव करता है, इसलिए इनके बीच की इसको कड़ी कहते हैं। कवक जो होते हैं वो बेटा परपोषी होते हैं। क्या होते हैं? जरा ध्यान दो। कवक की अगर बात करें तो परपोषी होते हैं। परपोषी का मतलब हेटेरोट्रॉफिक, और जो क्या कहते हैं पौधे होते हैं वह स्वपोषी होते हैं। माइकोराइजा की अगर बात करें तो इसके अंदर दोनों गुण पाए जाते हैं। दोनों गुण पाए जाने के कारण इसको किसमें रखा गया? दोनों की प्रजाति में रखा गया। अगला क्वेश्चन है, लिखा निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों में सूक्ष्म पोषक नहीं है? बताओ फटाफट। बहुत बार, बहुत अच्छे। तो बताइए इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर क्या होगा? सभी लोग बताइए फटाफट, फटाफट स्पीड में बताओ मेरे लाल। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर होगा मैग्नीशियम, क्योंकि इसकी देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा, कह रहा सूक्ष्म पोषक नहीं होता। सूक्ष्म का मतलब होता कम मात्रा में। हमेशा याद रखना मैग्नीशियम की ज्यादा जरूरत होती है। क्यों ज्यादा जरूरत होती है? क्योंकि मैग्नीशियम जो है ये बेटा क्लोरोफिल का निर्माण करता है पौधों में, और इसीलिए क्या होता सबसे ज्यादा जरूरत होती है। पौधों से बात याद आ गई, पौधों में शैवाल भी आते हैं। क्या आते हैं? शैवाल। शैवाल की अगर बात करें तो शैवाल जो है ये बच्चा शैवाल आयोडीन के प्रमुख स्रोत माने जाते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन किया जाए कि आयोडीन के प्रमुख स्रोत कौन से पौधे होते हैं, तो आयोडीन के प्रमुख स्रोत पौधों की जब बात किया जाए तो इसका आंसर क्या होगा? शैवाल होगा। क्या आंसर होगा? शैवाल। अब यह भी पूछ सकता है कौन से शैवाल से सबसे ज्यादा आयोडीन मिलता है, तो जब पूछा जाए कौन से शैवाल से सबसे ज्यादा आयोडीन मिलता है तो इसका आंसर होता है लेमिनेरिया। क्या आंसर होता है बेटा? लेमिनेरिया जो होता। अगला क्वेश्चन क्या है? लिखा है एक ही पौधे को, एक ही पौधे के एक पुष्प परागकोश और परागण उसके दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र के स्थानांतरण को कहते हैं। क्या कहते हैं? पढ़िए क्वेश्चन फटाफट।
सब लोग पढ़िए, फटाफट बताइए आंसर। तो इसका आंसर क्या होगा बेटा, फटाफट बताओ। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। बताइए आंसर सभी लोग, शेयर कर दो बाबू लोग। और सभी लोग क्या कहते हैं, क्लास को लाइक तो कर ही दीजिए, इतना तो आप लोगों का भी दायित्व तो बनता है कि आप लोग क्लास को लाइक जरूर कर दें। तो सब लोग फटाफट लाइक का बटन दबा दीजिए और शेयर भी कर दीजिए और फटाफट आंसर बताना शुरू कीजिए। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, एक ही पौधे के परागकोश। तो इस, इस क्रिया को क्या कहा जाता, तो इस क्रिया को क्या कहते हैं सब लोग बताइए भाई, सब लोग। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका आंसर बेटा क्या होगा, तो इसके आंसर की अगर बात करें तो इसको कहा जाता है जिनेंटोगैमी, यानी कि सजात पुष्पी परागण होता है। एक कॉमन सेंस हमेशा लगाइएगा, जैसे सपोज करो कोई मान लो इंसान है या मान लो कुत्ता और क्या कहते हैं गधे का क्रॉस करा दिया जाए तो क्या बच्चे पैदा होंगे? नहीं होंगे। तो हमेशा जाति एक ही होनी चाहिए, एक जात में ही बच्चा पैदा हो, पैदा हो सकते हैं। देखिए हमेशा रिप्रोडक्शन का जो उद्देश्य होता है उसका मुख्य उद्देश्य होता है बच्चे को, संतान को जन्म देना। तो संतान की उत्पत्ति तभी होगी जब सजातीय क्या कहते हैं क्रॉस होगा, यानी कि एक जाति में क्रॉस होगा। अगर अदर जात से क्रॉस होता तो वो क्या कहते हैं कभी भी संतान की उत्पत्ति नहीं हो सकती है। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, लिखा निम्नलिखित में से कौन सा जंगली गोभी से निकला हुआ, निक, जंगली गोभी से नहीं निकला है। गोभी आप लोग खाते हो, बताओ जंगली गोभी से कौन नहीं निकला है, सब लोग बताओ बेटा। गोभी की अगर बात करें तो यहाँ पे अगर देखें लिखा ब्रोकली, फूल गोभी, कोहराबी, ठीक, तो बताओ इसका आंसर, या पालक, सब लोग बताओ इसका आंसर क्या होगा। बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका आंसर की जब हम बात करते हैं बेटा तो इसका आंसर क्या होगा, सभी लोग बताइए, सब लोग। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर होगा क्या, इसका आंसर होगा पालक। क्या आंसर होगा बेटा, तो इसका आंसर पालक होगा। अगला क्वेश्चन देखो, लिखा है देवदार, फर, स्प्रूस, लार्च और शुरू के लकड़ी के पौधे कई पहाड़ी क्षेत्रों में व्यापक रूप से पाए जाते हैं। ये पूछ रहा है ये किसके अंतर्गत आते हैं। यहाँ पे तुमको ये चारों शब्द याद होने जरूरी हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। अभी बता देते हैं इन चारों का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बेटा क्या होगा, तो इसके आंसर की जब हम बात करते हैं कि ये जो लकड़ी वाले पौधे हैं जो पहाड़ी क्षेत्रों में बेसिकली ये देखने को आपको मिलते हैं, तो ये पहाड़ी क्षेत्र में देखने को मिलते हैं, तो ये पूछ रहा है ये किसमें के अंतर्गत आते हैं। तो ये अगर हम बात करें किसके अंतर्गत आते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन है एंजियोस्पर्म, ऑप्शन है जिम्नोस्पर्म। तो ये आएंगे बेटा जिम्नोस्पर्म के अंतर्गत। जो एंजियोस्पर्म होता है, यहाँ पे ये दो शब्द लिखे, ये दोनों के दोनों एंजियोस्पर्म से आता है, मोनो भी इसी से आता है बेटा और डाई भी इसी से आता है, समझे। जैसे अगर हम देखें तो मोनो का मतलब होता है एक, एक का मतलब जैसे जिसमें एक तरफ से कटा हुआ दिखाई दे। गेहूं क्या होता है, मोनो में होता है। गेहूं अगर बात करें तो गेहूं बेटा फाइबर का बहुत अच्छा सोर्स होता है, प्रोटीन भी होता है, लेकिन ना के बराबर होता है। इसके अलावा इसमें अगर देखें तो चावल आ जाएगा। डाई की अगर बात करें तो मटर आएगा, क्या आएगा बेटा, मटर। इसमें क्या आएगा, चना। अब जितने भी फलीदार होती हैं, ध्यान दो बेटा, जितनी भी फलीदार चीजें होती हैं वही हमेशा प्रोटीन के अच्छे स्रोत माने जाते हैं। इस बात को अच्छे से याद रखना। न्यूट्रिशन, पोषण चैप्टर तुम लोगों से पोषण से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिलेबस जो जारी किया, सिलेबस के नाम बदल दिए उन लोगों ने, क्वेश्चन सब सेम सेम है। तो यहाँ पे न्यूट्रिशन पोषण स्तर से जब क्वेश्चन आएगा तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है किस प्रकार के पौधों से हमको प्रोटीन सबसे ज्यादा मात्रा में मिलती है। तो प्रोटीन की अगर बात करें तो हमेशा याद रखिएगा जितनी फलीदार चीजें हैं, यानी कि मटर है, चना है, ठीक है, इनमें सब में क्या होता है, प्रोटीन होता है। ठीक, समझ में आई बात? हाँ, बहुत अच्छे। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लिखा है चाय की पत्तियों में विद्यमान सर्वाधिक महत्व का उत्तेजक है। चाय की पत्तियों में विद्यमान सर्वाधिक महत्व का उत्तेजक है, यानी कि चाय की पत्तियां जो होती हैं उनमें मुख्य रूप से कौन सा उत्तेजक पाया जाता है? सब लोग इसका आंसर बताओ बेटा। चाय की पत्तियों में मुख्य रूप से कौन सा उत्तेजक पाया जाता है? ऑप्शन है कैफीन, ऑप्शन है फेनिल एलिनिन, या ऑप्शन है ब्रूसिन, ऑप्शन है थ्रियोब्रोमीन। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, हाँ, गुड परफॉर्मेंस। सब लोग बताइए इसका आंसर क्या होगा। चाय जो है, चाय अभी हम बताएंगे चाय का एडिक्शन लोगों को क्यों हो जाता है, ये भी हम बता देंगे कि चाय जो होती है, लोग चाय क्या कहते हैं, चाय को ज्यादा प्रेफर क्यों करते हैं। तो फटाफट बताइए। मेरा सब्जेक्ट ही रॉन्ग फिल हो गया था, फिजिकल वालों को हम साइंस भर दिए, अब क्या होगा सर? देवी जी अगर करेक्शन का मौका मिल गया तब तो सही है, ठीक है, पेपर से पहले, और करेक्शन का मौका नहीं मिला तो नहीं, तब मामला बिगड़ गया। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर क्या है, कैफीन। कैफीन हमेशा याद रखिएगा, कैफीन एक उत्तेजक पदार्थ होता है। उत्तेजक पदार्थ में कैफीन आता है, निकोटीन आता है, ये सब उत्तेजक पदार्थ होते हैं। उत्तेजक पदार्थ जो होते हैं उनका काम क्या होता है, ठीक, उनका काम कॉफी में भी सेम चीज ही होता है। उत्तेजक पदार्थ जो होते हैं उनका काम क्या होता है, उत्तेजक पदार्थ क्या करते हैं, आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ा देते हैं। अगर कोई व्यक्ति चाय नहीं पी रहा, बहुत लंबे समय से उस व्यक्ति ने चाय नहीं पिया है या पीता ही नहीं, उसको पहली बार चाय ऑफर कीजिए, उसको पसीने निकल आएंगे, उलझन पड़ना शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जैसे हमारे शरीर में इंटर करता है तुरंत क्या होता है, हमारा ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। ये बेटा एक प्रकार की दवा होती, लेकिन हम लोग इसको रोजमर्रा की जीवन में यूज करने लगे। ये ब्लड प्रेशर, जो लो ब्लड प्रेशर के लोग होते हैं उनको ये दवा दी जाती है, पता है, ये दवा के रूप में काम करता है। लेकिन जब हम लोग डेली लाइफ में इसको यूज करने लगते हैं तो एडिक्शन कैसे हो जाता है? जैसे हम चाय पिए सपोज दैट, अब हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ा तो एक दिन उलझन हुई, अगले दिन ब्लड प्रेशर बढ़ा फिर उलझन हुई, फिर उलझन हुई, धीरे धीरे हम उसको अडॉप्ट कर लेते हैं, यानी कि उसमें हम ढाल ढाल लेते हैं अपने शरीर को। जब हम उसमें ढाल लेते हैं, फिर जब हम चाय नहीं पीते हैं तो हमारा ब्लड प्रेशर नॉर्मल पे आ जाता है। अब हमारे शरीर को लगता है कि अब थोड़ा कुछ ऐसा चाहिए जो क्या कहते हैं बढ़ा दे, समझे? तो उस जगह पे क्या किया जाता है, इसका यूज किया जाता है। दूसरी चीज, निकोटीन जो होता है वो तंबाकू में होता है। एक तंबाकू की बात आ गई तो वहां पे एक वायरस से रोग पूछ लेता कभी कभी, बता देते हैं, जिसका नाम है टीएमबी। क्या नाम है बेटा? टी एम, सॉरी, यहां पे अगर देखें तो इसका नाम है टीएमबी। क्या नाम है बेटा? टीएमबी, ठीक। तो ये बी नहीं होता, ये वाला B, TMB. टीएमबी का मतलब होता है tobacco mosaic virus. Tobacco mosaic virus जो होता है उसी के कारण इसमें क्या लगता है, रोग लगता है। अगला क्वेश्चन है बेटा, लिखा निम्नलिखित में से कौन सा एक पादपों के लिए आवश्यक सूक्ष्म पोषक नहीं है? Which one of the following is not essential micronutrients for plant? यानी कि इसमें पूछा गया कौन सा एक पादपों के लिए आवश्यक सूक्ष्म पोषक नहीं है। तो सूक्ष्म पोषक की अगर बात करें तो कौन सा नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन है बोरान, ऑप्शन है जिंक, ऑप्शन है सोडियम, ऑप्शन है कॉपर। बताइए आंसर। इसकी अगर बात करें, हम्म नहीं बेटा ये गलत है। यहां पे अगर देखें तो इसका आंसर होगा सोडियम। सोडियम क्यों, ध्यान दो, सोडियम की जब हम बात करते हैं तो सोडियम का काम क्या होता है, पत्तियों में क्या होते हैं, स्टोमेटा होते हैं। स्टोमेटा क्या होते हैं, स्टोमेटा की अगर बात करें तो इसको हिंदी में हम लोग रंध्र कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, हिंदी में रंध्र कहते हैं। रंध्र का मतलब होता है छिद्र। जो पत्तियों में क्या होते हैं, छिद्र पाए जाते हैं। उन छिद्रों की अगर हम बात करें तो उन छिद्रों को क्या करता है, स्टोमेटा खोलने और बंद करने का काम करता है। तो अगर ये होता है तो सो बेस्ट, नहीं होता तो भी सो बेस्ट, कोई बात नहीं होती, यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरी चीज, एक चीज, अब कुछ बातें तुम लोगों को हम थोड़ी देर चर्चा करेंगे। क्या बात बतानी, जरा इस बात को ध्यान से सुनिएगा, जो आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं। जैसे हम लोगों को पता है कि पेपर जो है वो नौ तारीख से।
ठीक, अब देखो नौ तारीख से पेपर है, कुछ लोगों का नौ को, देखिए ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे अगर देखें तो सबसे बड़ी चुनौती आती सिलेबस की, ठीक, कि अब सर सिलेबस इतना कैसे पूरा होगा। बेटा आप लोगों के लिए कुछ मेरा हेल्थ ठीक नहीं था इसलिए मैं थोड़ा क्या कहते हैं गायब रहा, लेकिन क्या एक दो दिन बीच में बाकी आप लोग की क्लासेस प्रॉपर हुई। अब जरा इस बात को गौर से सुनिएगा, आपकी पूरी स्ट्रेटजी मैं इसमें बताने वाला हूँ, पूरा चीजें यहाँ पे क्लियर कर दूंगा कैसे कंप्लीट करेंगे। जैसे जिन बच्चों ने मान लो पेड लिया, पेड की अगर बात करें, कितने लोग ऐसे हैं जो पेड वाले, जरा हमें बता भी दें, ठीक, उनका समाधान क्या है, और जो लोग वाईटी हैं उनका समाधान क्या है। इन दोनों के लिए मैं कुछ समाधान लेकर आया हूं। बताओ सभी लोग, कितने लोग पेड और वाईटी वाले हैं, सब लोग बताओ फटाफट। देखिए यहां पे अगर देखें जो पेड वाले, हम ये सोच रहे हैं अगर मान लो हम चैप्टर वाइज थ्योरी पढ़ाते हैं, मतलब अगर हम आप लोगों को चैप्टर वाइज थ्योरी पढ़ाते हैं तो क्या होगा, आपके दिमाग में थ्योरी तो आ जाएगी। मान लो बहुत अच्छा समझा दिए, कोशिश किए, क्या कहते हैं ये, तो आपको चैप्टर वाइज अगर थ्योरी पढ़ाते हैं तो आपके दिमाग में क्या कहते हैं आ जाएगी, लेकिन क्या होगा उससे बनने वाला क्वेश्चन कैसा है ये आपके दिमाग में नहीं आ पाएगा, तो वहां पे थोड़ा रिस्क रहता है। मुझे ये लगता है जो मेरा एक्सपीरियंस है कि आपको नए से नए अच्छे अच्छे, यानी कि जो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, यानी कि जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, भाई इसमें एनालिसिस ही कर सकते हैं हम। देखो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन जितने हैं, यानी कि जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण, जो आज नहीं हमेशा प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं या प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं या कौन से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जैसे कुछ करंट स्पोर्ट्स में क्वेश्चन जो आते हैं वो करंट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। तो वैसे क्वेश्चन अगर हम देखें, अगर वैसे क्वेश्चन हम देखें तो हम ये सोच रहे हैं अगर आप लोगों को क्वेश्चन एमसीक्यू करा दें, वैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दें और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दें और इसमें हम आप लोगों को पूरा थ्योरी की तरीके से इसका एक एक क्वेश्चन का एक एक ऑप्शन का पोस्टमार्टम कर दें, तो उम्मीद है कि आप लोगों के दिमाग में सारी चीजें सेट हो जाएंगी। इससे आपके दिमाग में दो चीजें जाएंगी, एक तो आपके दिमाग में ये भी चला जाएगा कि हमें मतलब उसका थ्योरी भी आपके दिमाग में आ जाएगी, दूसरा आपको ये भी पता चल जाएगा कि ये जो एनालिसिस जो है मतलब क्वेश्चन किस टाइप से बनते हैं, ये आपके लिए मैं सोच रहा हूं। दूसरा क्या, बाकी जैसा आप लोग आदेश करेंगे वैसा मैं करूंगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें तो पढ़ाना है, ठीक है। दूसरी चीज अगर क्या कहते हैं मान लो जैसे क्या कहते हैं ये दोनों जगह चलेगा, वाईटी पे भी चलेगा और क्या कहते हैं पेड पे भी चलेगा। अब सवाल ये आता है एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन तो होंगे। अब ये जरूरी नहीं कि 50 क्वेश्चन, क्योंकि बेटा हम तो पोरवाल सर हैं, है ना, हम कोई बाबा पोरवाल तो नहीं है कि हम क्या कहते हैं ऐसा पर्चा बनाएं जिसमें क्या कहते हैं कि आप लोगों का पेपर पूरा फंस जाए, तो ऐसा संभव नहीं। तो निश्चित रूप से क्वेश्चन का अमाउंट यानी कि क्वेश्चन की क्वांटिटी ज्यादा होगी, होगी नहीं होगी। अब क्वेश्चन की क्वांटिटी ज्यादा होगी तो इसके लिए हमें मेहनत भी ज्यादा करनी पड़ेगी। तो केवल हमें नहीं, आपको भी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। बोलो आप लोग रेडी हो? तो हम सोच रहे हैं ये क्लास कम से कम वाईटी पे दो घंटे की क्लास कर दें। कितने घंटे की? दो घंटे की। और दूसरा क्या कहते हैं, अगर हम देखें पेड में तो दो चार घंटे यहाँ पे भी कर देते हैं, ठीक, कम से कम चार से पांच घंटे कर देते हैं, ठीक। जिन्हों जिन्होंने पैसा दिया उनको भी लगे लगने लगे थोड़ा पैसा वसूल काम किया जा रहा है। तो क्योंकि समय कम है, देखिए यहाँ पे जो सिचुएशन आके खड़ी हुई हम लोगों के सामने, ये सिचुएशन ऐसी जो डू एंड डाई की सिचुएशन है, है नहीं? बोलो, ये सिचुएशन ऐसी जो डू एंड डाई की, यानी कि सब कुछ छोड़ के हमें कंप्लीट फोकस करना है। देखिए हमेशा याद रखिए, बहुत बच्चे ये सोचते होंगे कि इतने दिन में हम कैसे पढ़ पाएंगे, यह सोचते होंगे इतने दिन में कुछ हो तो वैसे भी नहीं सकता, ऐसे पेपर दे आते हैं। नहीं, ये गलत है, ठीक। अंतिम समय ही बेटा निर्णायक होता है, पता है, अंतिम समय निर्णायक होता है। आपने दो साल तो पढ़ा ही है डिप्लोमा में, फिर हम आपको पढ़ाएंगे, चीजें आपके दिमाग में 50 परसेंट। दूसरी चीज, किस्मत का रोल क्या होता है, अगर हो सकता है किस्मत आपकी साथ दे। कभी कभी जो लोग कहते हैं किस्मत, किस्मत होती है एक परसेंट चलती है, एक परसेंट में ऐसा होता जीवन में जो आपने 200 क्वेश्चन पढ़े हैं वही फंस जाए। तो हम यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन कराएंगे कि आप लोग के क्वेश्चन जो हैं यहीं से क्वेश्चन एग्जाम में बन जाए, ये ऐसी हम कोशिश करेंगे। ये केवल देखिए गारंटी 100 परसेंट की तो नहीं ले सकते, क्योंकि 100 परसेंट बेटा हमारे जिंदगी की गारंटी नहीं, तो 100 परसेंट गारंटी नहीं हो सकती, लेकिन हाँ ये जरूरी है कि हम प्रयास करेंगे, ठीक। टाइमिंग क्या होगी? टाइमिंग वैसे यहाँ वाईटी पे एक, मतलब अभी 12 बजे है, इसको थोड़ा अगर शिफ्ट करेंगे तो 11 बजे कर देंगे, बस इससे ज्यादा नहीं। इसको शिफ्ट करेंगे तो 11 बजे कर देंगे, ठीक, इससे ज्यादा कुछ नहीं होगा। तो हम लोग क्या कर सकते हैं बेटा, मेहनत कर सकते हैं। तो अब सब लोग, आप लोग बताइए कि जितनी मेहनत हम लोग करने हम करने के लिए आपके लिए तैयार हैं, क्या उतनी मेहनत आप करेंगे? आप लोग भी रेडी हों, उतनी मेहनत हम लोगों को इस चीज को बिल्कुल दिमाग में सेट कर लेना है, इस चीज को बिल्कुल दिमाग में बैठा लेना कि भाई जो लास्ट समय है चलो सब कुछ छोड़ देते हैं, इसी पे क्या कहते हैं मेहनत करते हैं। बेटा क्या कहते हैं, जीवन बदलने के लिए कभी-कभी क्या होता है, हमें अपने आप को बिल्कुल तपा देना होता है, ठीक।
निराश बिल्कुल ना हो कि क्या होगा। आप ये मत सोचिए समय क्या है, ये केवल टाइम टेबल अब मत बनाइए अपना, केवल एक टाइम टेबल सेट कर लीजिए कि जब तक जगना है तब तक पढ़ना है, बस सिंपल सा लाइन है, जब तक जगना है तब तक पढ़ना है। और जब क्या कहते हैं इसी सिद्धांत पे आप मेहनत करोगे, इसी सिद्धांत पे क्या कहते हैं आप कोशिश करोगे तो निश्चित रूप से सफल होगे। तो हम ये सोच रहे हैं जो हम लोगों के टॉपिक होंगे, यानी कि जो टॉपिक हैं उनको क्या करेंगे, कोशिश करेंगे, ठीक, टॉपिक वाइज हम चीजों को क्या करें, डिस्कस करें। दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज अगर हम देखें तो इसमें आप लोगों को थोड़ा थोड़ा आप लोग भी अगर एडिशनल पढ़ते हो, वैसे मैं पढ़ाऊंगा, स्पोर्ट्स का इसमें बड़ा खेल है, स्पोर्ट्स से क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, समझे, स्पोर्ट्स और योगा। तो स्पोर्ट्स से जो क्वेश्चन आते हैं ये कुछ करंट से रिलेटेड आते हैं। किससे आते हैं, करंट अफेयर्स से रिलेटेड, कि कहाँ पे अभी किसको पदक मिला है, कौन सा पदक जीता है, कौन फिनाले में गया है, कौन फिनाले सेमीफाइनल में है, तो कि सेमीफाइनल में किसके साथ कितने मतलब क्या कहते हैं चीजों पे हुए। और दूसरा क्या कहते हैं इसमें रोल है योगा का। किसका रोल है, योगा का। तीन चीजों पे ये पूरा Physical Education का हम लोगों का सिलेबस घूमता है। एक हमारा ह्यूमन फिजियोलॉजी पे घूमता, दूसरा स्पोर्ट पे, और तीसरा किस पे, योगा पे। ह्यूमन फिजियोलॉजी हम पूरी कंप्लीट भी कर चुके हैं, कर चुके हैं ना, तीनों हम कंप्लीट भी कर चुके हैं, लेकिन फिर भी हम उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि अब जो ताबड़तोड़ आपके लिए मेहनत की जाएगी उससे भी जो क्या कहते हैं मतलब हमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिखेंगे, जो आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उन सभी क्वेश्चन को इसमें हम लोग कंसीडर करेंगे, सभी क्वेश्चन को इसमें हम लोग शामिल करेंगे और शामिल करते हुए इन सारे क्वेश्चन को हम लोग आगे बढ़ेंगे। समझ में आई बात, बोलो। तो लेकिन जैसा कि हमने बताया है कि जैसे हम लोग मेहनत कर रहे हैं वैसे आपको भी अब डेडिकेशन के साथ मेहनत करना है। और आप लोगों से केवल मेरा एक ही निवेदन है कि जितने बच्चे हैं आपके साथी हैं, जानने वाले हैं, सभी लोगों को क्लास को शेयर करिए, ठीक, क्लास को शेयर जरूर कर दीजिए ताकि मैक्सिमम लोगों का लाभ हो सके। देखिए हमेशा जीवन में क्या होता, हम ये बात फैक्ट है, हम ये चाहते हैं कि हम से हम सब आगे बढ़े, लेकिन कोई हमसे ज्यादा आगे ना बढ़े। लेकिन क्या होता है, कभी किसी का बुरा सोच के अपना अच्छा भी नहीं होता है। तो ये चीज क्या कहते हैं, हमको एक अच्छे भाव से विदाउट प्रेशर कूल माइंड, हमेशा याद रखना प्रेशर नहीं लेना है, कूल माइंड में हमें पढ़ना है। केवल दिमाग को फ्रेश रखे, कूल माइंड रखे तो दिमाग फ्रेश रहेगा। जितना पढ़ाएंगे उतना आपका दिमाग एब्जॉर्ब करेगा और उतनी चीजें आप करके जाएंगे तो निश्चित रूप से आपको फायदा मिलेगा।
ठीक है, ये तो यहाँ डिसाइड नहीं होता है कि स्पोर्ट्स से कितने क्वेश्चन, कभी-कभी स्पोर्ट्स के ही सबसे ज्यादा क्वेश्चन होते हैं बेटा, समझे। अलग-अलग स्टेट में जो एग्जाम हुए हैं तो कहीं स्पोर्ट्स से ही सबसे ज्यादा क्वेश्चन होते हैं, कभी-कभी क्या होता है स्पोर्ट्स से कम योगा से ज्यादा क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, क्योंकि स्पोर्ट्स जो है ये क्या कहते हैं थोड़ा टफ पड़ जाता है, पेपर टफ बनता तो स्पोर्ट के क्वेश्चन बनाए जाते हैं, बढ़ाए जाते हैं। और जब क्या कहते हैं पेपर थोड़ा इजी होता। और योगा की अगर बात करें तो ये हमारे करंट सिनेरियो की डिमांड को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए योगा से भी क्वेश्चन खूब सारे होते हैं। ठीक, ह्यूमन फिजियोलॉजी एक ऐसा है जो बैलेंस किया जा सकता, वहीं पे कंप्रोमाइज थोड़ा बहुत होता है, और अगर हम कहीं देखें तो कंप्रोमाइज नहीं होता है। ठीक है, बोलो तो सब लोग भाई, आप सभी लोग अपनी कमर कस लें, सभी लोग क्या कहते हैं मेहनत करना शुरू कर दीजिए और सब लोग कमर कस लीजिए। निश्चित रूप से जैसे मैं आपके लिए खड़ा हूं वैसे आप लोग भी खड़े रहिए साथ में, निश्चित रूप से हम सब लोग सफल होंगे। पूरी मेहनत से, पूरी डेडिकेशन के साथ हम लोग क्लास करेंगे। अभी हम क्लास का शेड्यूल थोड़ा चेंज करेंगे, आप एक बार क्या कहते हैं चैनल पे आके क्लास का शेड्यूल देख लीजिएगा। मैं बात करूंगा, स्लॉट अगर मिल गया मुझे तो मैं 11 से लेकर 1 बजे तक आप लोगों की यहाँ क्लास लेने वाला हूँ, और इसके बाद आप लोगों का 1 बजे से लेकर पेड की क्लास लेने वाला हूँ, समझे। हाँ, तो पेड वालों का भी उधर ऐप पे भी क्लास चलेगा और इधर भी आप लोगों का क्लास चलेगा। ठीक है, बोलो तो यहाँ तक क्लियर है सब लोगों को, कोई डाउट कोई दिक्कत तो नहीं? पक्का? बोलो भाई। तो जो हमने सोचा है, जो हमने क्या कहते हैं प्लान किया है, क्या वो प्लान सही है आप लोगों के मुताबिक? बताइए, आप लोग उससे संतुष्ट हैं? बाकी अगर आपका कोई सजेशन है तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, आपका सजेशन देखेंगे अप्लाई करके, अगर उससे बेस्ट हो सकता है, क्योंकि हमेशा सलाह बुरी नहीं होती। अब क्या होता है, सलाह अच्छी भी हो सकती है, सलाह क्या कहते हैं थोड़ा हो सकता है कमजोर भी हो, बुरी कोई सलाह नहीं होती। तो वो देखेंगे जो जिसमें हम लोग बेहतर कर सकते हैं, जितना बेहतर करें कम समय में कर सकते हैं, उतना हम लोग मेहनत करेंगे। ठीक, तो आप लोग अपने सजेशन, अगर आपको लगता है सर इससे बहुत अच्छा हो सकता है, तो आप लोग भी अपने सजेशन हमें ड्रॉप कर सकते हैं। ठीक है बेटा, हाँ यही बता रहा हूं, ये मैं जस्ट टीम से बात करूंगा। अगर क्या कहते हैं कल का टाइम चेंज हुआ तो आप जरा एक बार सुबह जब उठिएगा, वैसे आज ही रात में क्लास लग जाएगी, तो आप क्या कहते हैं उस क्लास का देख लीजिएगा टाइमिंग, बहुत ज़्यादा शिफ्ट होगा तो 11 से करेंगे। ठीक है, समझ में आई बात? हाँ, धीरे धीरे बढ़ा देंगे, थोड़ा क्या कहते हैं टाइम को मैनेज करेंगे। एक हम महामैराथन भी आप लोगों के लिए लाएंगे जिसको हम कम से कम पाँच से छः घंटे पढ़ाएंगे। टेंशन ना लो, मेहनत करेंगे, पूरी शिद्दत के साथ करेंगे, पूरी मेहनत के साथ करेंगे, ठीक है। अगर आप हमारे कंधे से कंधा मिलाने को तैयार हैं तो हम निश्चित रूप से आपके उस सफलता के घर तक लेकर चलेंगे, छोड़ के आएंगे जहां तक आप जाना चाहते हैं। फैक्ट है। चलिए, तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखेंगे। अब हम लोग मिलेंगे ब्रेक के बाद, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्ते।